अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। सबकी कुर्बानियाँ हो गई होंगी और गोश्त फ्रीज़र में पड़ा होगा। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ peshawari namkeen gosht ki recipe, जो बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत टेस्टी है और बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट्स में बनता है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आधा कप कुकिंग ऑयल लेंगे, इसको गर्म करने के बाद इसमें हम आधा किलो गोश्त डाल देंगे। मैं बकरे का गोश्त ले रही हूँ, आप बीफ भी यूज़ कर सकते हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे वन टेबलस्पून और इसकी हमने इनिशियली भुनाई करनी है। इतना भूनेंगे कि इसका कलर चेंज हो जाए। ठीक है, इसका आप देखें कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम तीन अदद टमाटर डालेंगे। इसका मैंने छिलका उतार दिया है, मोटे मोटे पीसेस में काट दिया है, ये हम शामिल कर देंगे। साथ ही छः अदद हरी मिर्चें, हस्ब ज़ायका नमक या वन टीस्पून मैंने नमक डाला है, थोड़ा सा नमक ज़्यादा जाता है। और साबित काली मिर्चें हमने डाली हैं दस से बारह अदद, और इसको हमने हल्का सा मिक्स कर देना है। साथ ही इसमें आधा कप पानी शामिल कर रही हूँ, उसको प्रेशर देंगे। अच्छा, मेरे पास नॉर्मल प्रेशर कुकर नहीं है गैस वाला, तो मैं इसको इलेक्ट्रिक प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर रही हूँ और इसको मैंने प्रेशर देना है, मैं दूँगी ट्वेंटी फाइव मिनट्स के लिए। कुर्बानी वाला गोश्त है, थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेता है। वैसे नॉर्मली अगर आप दस मिनट प्रेशर देते हैं तो इसको पंद्रह मिनट दीजिएगा और इसी तरह से विसल्स का हिसाब आप देख लीजिएगा, गोश्त अच्छे से गल जाए। तो पच्चीस मिनट में इसको प्रेशर दे रही हूँ। बीस मिनट में नॉर्मली गोश्त गल जाता है, लेकिन चूँकि ये कुर्बानी का गोश्त है तो मैं इसको ट्वेंटी फाइव मिनट्स के लिए प्रेशर दे रही हूँ। अब प्रेशर ख़त्म हो गया है, इसमें आप देखें पानी अभी भी है, तो इस पानी को हम खुश्क करेंगे। तो दोबारा मैं इसको पतीले में निकाल रही हूँ और इसका पानी खुश्क करूँगी। साथ ही इसमें हाफ़ टी स्पून मैं कुटी हुई काली मिर्चें डाल रही हूँ, फ्रेशली कुटी हुई डालिएगा। तो अब इसको मैंने तेज़ आंच पे छोड़ दिया है, इसका पानी खुश्क हो जाए तो फिर इसकी भुनाई करेंगे। ठीक है, अब इसकी हम भुनाई करेंगे ताकि टमाटर भी अच्छे से गल जाए और इसके अंदर जो भी तेल है वो अलग हो जाए। तो ये देखें, इसकी हमने भुनाई कर दी है और इसका तेल भी आपको नज़र आ रहा है कि अलग होने लगा है। अब इस स्टेज पे हम इसमें हरी मिर्चें डालेंगे। साबित हरी मिर्चें डाल रही हूँ मैं, मैंने आधी कर दी हैं हरी मिर्चें, तीन से चार अदद। और बस इसको मिक्स करके हमने फ्लेम ऑफ कर देनी है। ये हमारा peshawari namkeen gosht तैयार हो चुका है। नमक की क्वांटिटी नॉर्मल से थोड़ी सी ज़्यादा होती है, इसीलिए इसको namkeen gosht कहा जाता है। तो चलिए इसको निकाल के सर्व करते हैं और देखें बहुत अच्छे से ये गोश्त गल चुका है और इसमें कोई हीक नहीं है गोश्त की, अच्छे से इसकी भुनाई हो चुकी है और बहुत ही नरम, बहुत सॉफ्ट, मज़ेदार और बहुत कम इंग्रेडिएंट से ये रेसिपी तैयार हो चुकी है। जिन्होंने अभी कुकिंग स्टार्ट की है उनके लिए ये रेसिपी बेस्ट है। ये देखें बहुत अच्छे से गोश्त गल चुका है, बहुत ही नरम व मुलायम गोश्त है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी, और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पे आप नए हैं तो SUBSCRIBE कीजिए और मज़ीद रेसिपीज़ के लिए आप चेकआउट कर सकते हैं यहाँ पे दिए हुए लिंक्स और नीचे description box. Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।